दोस्तो अपने अगर हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले घंटे को भी दबादें क्योंकि हम लाते रहते हैं नए-ने बिजनस आइडियाज और नए नी जैनकारी के वाला के लिए आज हम उन्हें बताएंगे एक इसे बिजनस आइडिया के बारे में जिसको आप करके महीना में 2-5 लाक रुप्या आराम से कमा सकते हैं दोस्तो तो दोस्तो इस वीडियो आपको पूरी डिटेल से बताएंगे कि ये बिजनस क्या है ये बिजनस कई से करेंगे इसमें कौन- कि इस बिजनस में कितना इन्वेस्ट करना पड़ेगा इससे कितना प्रॉफिट कर सकते हैं सब हम इस वीडियो में आपको बताने जा रहा है तो दोस्तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो वीडियो में जो मसीन आपको दिख रही है वो है अल्मुनियम फॉयल से कंटेनर बनाने की मसीन जिसे अल्मुनियम फॉयल कंटेनर मेकिंग मसीन कहते हैं और आपको बजार में ये मसीन सिंगल कैविटी डवल कैविटी और थ्री कैविटी मॉल्ड के साथ सेमी आट और फुली ऑटोमेटिक में मिल जाएगी और इस मसीन की जरी अलगलग साइज और डिजाइन के कंटेनर और प्लेट को बनाना बहुत ही असान है जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है मसीन में एक साइड अल्मुनियम फॉयल का रोल लगा हुआ है और मसीन में लगे डाई के हिसाब से मसीन अपने आप अल्मुनियम फॉयल के बॉक्स त्यार कर रही है और ऐसे प्लांट को अप्कियोवल एक ओपरेटर और दो हेल्पर की मदद से बड़े अराम से चला सकते हैं कर रही है तो है और मसीन अन्ही जाय है और मसीन अन्ही तो ह управ मतने बाई है कर दो हिस। भर चाहिए प्रोट कर दूब कर साहि क कर स לק वाक्यून तेज को कि अम studiedbourg उमे लुकि गो कि खार शार झाल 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 दोस्तों मसीन से जो वेस्ट निकल रहा है यह वेस्ट भी बिग जाता है यानि वेस्ट को भी आदेस ज्यादा रेट पर बेचा जा सकता है और अगर बात करें अलबुनियों फॉयल कंटेनर बनाने की मसीन की तो इस मसीन के जरीए आप सो के आसपास कंटेनर एक मिनट में बना सकते हैं और आप 8 घंटे काम करके 35 जर से 40 जर कंटेनर त्यार कर सकते हैं और यह मसीन आपको सेमी आटोमेटिक और फुली आटोमेटिक मिन जाएगी बड़ी असानी से मिल जाता है दोस्तों अगर बात करें अल्मुनियों फॉयल कंटेनर के मार्केटिंग की तो इसका इस्तमार लगबग हर रेस्टोरेंट होटल धाबा फुड़ेस्टॉल सूपर मार्केट बेकरी सोप स्वीट सोप इत्यादी के दवारा किया जाता है और इसके लिए आपको होटल, डिस्टोरेंट, बेकरी सोप इत्यादी से कॉन्टेक्ट बनाने होगे और उनकी रिक्वार्मेंट को पता करना होगा इसके अलावा आप अपने एरिया के होलसेलर और डिस्टिग्यूटर को भी अपनी प्राइसिंग और सेंपल दिखाएं और मार्केट के हिसाब से अपना प्राइस सेट करें और शुरुवात में उस साइज और डिजाइन के कंटेनर बनाएं जिनके दिमांड सबसे ज़्यादा है यानि जो ज़्यादा बिकरा है और गाहों से ज़्यादा सहरों में इसे प्रमोट करने की कोसिस करें वहीं दोस्तो इस बिजनेस के लिए जो मेन रॉँ मैटेल से वो है अल्मोनियम फोईल और इसके सप्लायर आपको हर बड़े सहर में मिल जाएंगे जिनके जरी आप अपने बिजनेस के लिए रॉँ मैटरियल्स खरीब सכते है। इस बिजनेस को सुरू करने से पहले आपको कुछ रिशिटेशन कराने की भी ज़्युरुत होगी जैसे आपको पने बिजनेस रिश्टेशन रोझी के अंतरगत कराना होगा आप individual, partnership या फिर private limited के अंतरगत अपने business का registration करा सकते हैं इसके साथ ही साथ आपको खुद को अधार में भी register कराना होगा और trade license के लिए भी अपलाई करना होगा इसके अलावा GST का भी registration कराना होगा और BIS certification की भी जुरूत पड़ेगी आप जहां से ये machine खर देंगे आपको ट्रेनिंग भी वहीं से मिल जाएगी दोस्तो आपको इस business को सुरू करने में कोई भी दिक्कत आती है या फिर कोई information चाहिए तो आप हम से comment करके भी पूर सकते हैं पर हम उसका तुरंत reply करेंगा तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही उमीद करता हूँ कि आप पर योग वीडियो जो पसंद आई होगी तो प्लीज वीडियो को लाइक और सेर करना ना भूले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि नएने business ideas पहुँचे सबसे पहले आपके पाख